तो नमस्कार्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् I know new Use करने का तरीका क्या होता है या Unlock Tool को कैसे बुइड कियाी जाएगा या उसको कैसे डाउनलोड किया जाएगा किए किसी पासवर्ड क्रेयेर की या जा went हो इसकी पहले वीडियो में मैंने आपको बता जाता है आज दोस्तों जो मैं वीडियो में बताने वाला हूं कि हमारे पाज जो Unlock tool आता है, Unlock tool के मारदया में से आप Mobile phone के अंदर Lock कैशे खोलेंगे, पहले तो सर मैं अपको इसके बारे में पूरा आपको describe करता हूं, पूरा आपको अच्छे से समझाता हूं, अगर कोई problem आती है, को कोई भी प्रॉबम आयो तो उसके करीसे करेंगे तो अदोस्तों आपके स्क्रेट में एक ऐसा तूल खुल जाएगा क्लिवी प्रॉब्लम आया तो आप इसके बारे में में से जन्गरी ले सकते हैं तो लोग बात करते हैं कि अories करेंगे और यूज करने के भाद इसको इस कि तोि नोनौक थुल का इस तरीके से ऐसा आईकन बन कर जाएगा इस आईकन करेंगे तो उपDEN करने अब आपके screen में एक ऐसा tool खुल जाएगा यह आपके screen में ऐसा software खुल जाएगा यह software open होने के बाद यह हमारा software खुल गया है अब इस software को हम लोग कैसे कैसे use करेंगे एसके अंदर features क्या है यह इसके अंदर क्या क्या सुफिधाय दी गई है इनको कैसे प्रेदर यूज करेंगे, इसके बारे मैं आपको बताता हूं, सबसे पहली बात क्या है, unlock टूल में हैंब लोग, पूरा मणेख एक करेंगे आपको डिटेल में समझाता हूं, तौश्प से पहली बात दिया हुँ यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर दोस्तों दिया हुए कि मोबाइल फोन सब्सक्राइब मअ म॰्स alm सब्सक्राइब अपेल कर दिया हुए है, यह V स्मार्ट है, मीज्यू है, टेकनो है, आसूस है, इसपेड्रम, इनफिनिक, एपल, अंडरेड, मेडिया टे टेक, क्वालिकाम, लिनेवो, नोकिया, यजी, अगर देखा जा तो मouselli जितने भी सारे मोबाईल पून आते हैं, सारे मोबाईल Glaude म Hem Hem Pour पूरा covered है, अगर आप देखा जाए तो इस डोंगल के जो टुलना करी जाती है, यह जो डोंगल हमारा आता, इस डोंगल के जो हम लोग टुलना करते हैं, जितने भी लोग टुलना करते हैं, इस की, इस डोंगल के टुलना जो होती है, यह अपने यम्टी प्रो वर्सेज अनल नहीं भी तरीके से हमारा प्रम करता है venue होता है इस1210 अनलॉक करते हैं जिस तरीके से हमारा प्रम करता है फैरो manner चिंख होता है तो मतने कर वर्सस अनलॉक टूल, ये दोनों विल्कुल एक ही तरीके से काम करते हैं, दोनों को वर्किंग स्टैल, सबको सम्तिंग क्या रहता है, तो हम बात करेंगे कि ये डोंगल में से इसको यूज करेंगे, यूज करने के बारे में पूरा जानकारी देंगे हैं आपको, ये डोंगल सीप्यू को इससाफ से भी इसके इंदर सीचर दिया हुआ है, कि देखा जाए, जितने भी चाइनीज कंपनी के मोबाइल फोन आते हैं, तुम्हारे चाहे हैं, ओपो हैं, वीवो हैं, रियल्मी हैं, टेक्नो हैं, लावा हैं, कार्बन हैं, इन्फिनिक्स हैं, जो भी कंपनी के मोडल आते हैं, जो ऐसे कंपनी के मोडल आते हैं, जो अपने चाइनीज केटागरी में आपको बोलते हैं, तो वो चाइनीज केटागरी के मोबाइल फोन, टोटली जो उनके रिपेरिंग होती है, सीप्यू पर डिपेंड होती है, किस पर डिपेंड होती हैं, किस पर पूरा जानकारी दूँगा पूरा एक एक करके आपको समझाऊंगा तो आज जो हम लोग जो समझने वाले हैं वो Samsung के Mobile Phone के बारे में समझने वाले हैं इससे एक बात और कहना चाहता हूं कि Samsung Dongle के माद्याम से हम लोग कैसे unlocking करेंगे कैसे flashing करेंगे कैसे lock खोलेंगे उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं उसके बार हम आपको एक एक करके जितने भी सारे software है सभी software के बारे में आपको हम detail से पूरा वीडियो देंगे जैसे आपको यूम्टी पूरो दोंगल के बारे में वीडियो दिया है उसी तरीके से मैं इसके बारे में भी आपको वीडियो दूँगा बहुत ऐसे लोग हैं जो लोगों ने मुझे डोंगल के लिए और किया हुआ है मुझे मंगाया हुआ है डोंगल को पर्चेस किया हुआ है यहां तक कि बहुत ऐसे करेंगे तो चलिए हम लोग बात करेंगे इस डंगल को यूज कैसे करेंगे तो सबसे पहली बात किया जैसे हमने आपको बताया है कि आज हम आपको जो सिखाने वाले हैं वो सैमसंग के बारे में सिखाने वाले हैं सैमसंग के मोबाइल फोन को कैसे रेपेर करेंगे और सैमसंग को रेपेर करने के तरीका क्या है सबसे पहली बात किया Samsung को यूच करने के लिए आपको Samsung option में click करना पड़ेगा जैसे आप Samsung के पी click करेंगे तो Samsung के जितने भी सारे features होते हैं सारे features खुल जाते हैं सारे features खुलने के बाद इसमें आप अगर देखेंगे तो सबसे पहली बात यह खुलता है आपका odin mode क्या CPU लगा होता है दोस्तो SPD CPU लगा होता है अगर देखा जाए तो तुमारे keypad के mobile phone जैसे keypad के जितने भी basic mobile phone आते हैं उनमें हमारा SPD CPU लगा होता है तो उनको जब आप repair करेंगे तो आप broom mode, ideal mode इसका यह उच करेंगे उसके बाद function, इसके अंदर सारे function खुल जाते हैं उसके बाद आप odin odin के माद्यम से आप mobile phone को flash कर सकते हैं, unlock कर सकते हैं जो भी सारे features यूज करना चाहते हैं, सारे features को आप यूज कर सकते हैं तो सबसे पहली बात क्या जैसे हमारे पास Samsung के जितने भी mobile phone आते हैं आते हैं कि उसके पासवर्ड लग जाता है, pattern lock लग जाता है, ऐसा कोई problem आ जाता है तो उस mobile phone को आप hard reset कर लिजे, आप उसका वीडियो यूटूब में भी देख कर को hard reset कर सकते हैं यह Samsung के mobile phone होते हैं, Samsung के mobile phone के अगर हम बात करें Samsung अगर mobile phone के बात करते हैं, locking Samsung के mobile phone में क्या होता है, दो तरीके के lock लगते हैं एक तो पहला lock होता है, pin, password, pattern उसके बाद दूसरा lock होता है हमारा FRP अगर Samsung के case में देखा जाता है, तो Samsung के जितने भी mobile phone आते हैं, उसमें यह lock वोई हमारा मजबूत नहीं होता इस lock को हम लोग अपना volume plus minus बटन दबा करके, उसको recovery mode में ले जाकर, wipe data करके format कर सकते हैं लेकिन उसमें लग क्या जाता है, उसमें फिर FRP लग जाता है क्या लग जाता दोस्तों? उसमें FRP लग जाता है, FRP का मलब होता है, जब phone हमारा दूबारा चालू होता है तो वो Gmail ID password मंगता है, तो Gmail ID password को हम लोग FRP लोग कहते हैं, तो वो FRP लोग लग जाता है तो उस FRP लोग को हम लोग इस dongle ये tool के माध्यम से हम लोग तोड़ते हैं अब dongle के माध्यम से तोड़ेंगे, तो सबसे पहली बात क्या करेंगे, आप अपने mobile phone को simply आप ऐसे connect कर दीजे जब simply आप अपने mobile phone को connect कर देंगे, तो connect करने के बाद वहाँ पर mobile phone के अपकर mobile phone करने एक option आता है, emergency को option आता है FRB mode में connect कर देंगे, उसके बाद आपके mobile phone करने एक option आता, emergency, emergency को open करेंगे, emergency को open करने के बाद आप उसमें code type करेंगे, star has zero star has, आप इस तरीके से code type करेंगे, जैसे आप code type करेंगे तो उसमें engineering mode खुल जाएगा, देखिए मैं आपको engineering mode खुल के भी दिखाता हूँ कि कैसे आप type करेंगे, कैसे mobile phone में engineering mode हमारा खुलेगा, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आप इसमें darling pad में जाएगे, calling वाली बटन के feature को दबाएगे, इसमें calling बटन के feature में दबाने के बाद इसमें star है, zero star है, जैसे open करेंगे तो इस तरीके से हमारे system के अंदर engineering mode खुल जाएगा, जब engineering mode खुल जाएगा, तो आप mobile phone को data cable system से क्या करेंगे, connect कर देंगे, जब आप mobile phone को system से connect कर देंगे, तो अगर आप उसको lock खोलना चाहते हैं, फर भी खोलना चाहते हैं, तो आप इसमें function में जाएंगे, function में जाने के बाद, यहां लिखा हुआ है, remove FRP, क्या लिखा हुआ है दोस्तो, remove FRP, तो आप क्या करेंगे, remove FRP पे click करेंगे, जैसे remove FRP पे click करेंगे, तो देखिए उसम इसमें, 2022, उसके बाद इसमें देखिए, सबसे पहली बाद, open emergency dialing mode, देखिए लिख कर क्या रहा है, जैसे आप dialing mode में type कर देंगे, then click continue, क्या करना है, इस continue पे क्या कर देना है, click कर देना है, ऐसे, जैसे continue पे click कर देंगे, तो continue पे click करने के बाद, अगर आप देखेंगे, इसमें, दो तरीके के method generate होते हैं, एक तो तुमारा होता है method, old method, दूसरा होता है new method, अब यहाँ पर बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ, कि यह ऐसे user हैं, जो umt pro dongle को इस्टेमाल करते हैं, अगर वो लोग अगर mobile phone केंदर, samsung के mobile phone में lock, खोल रहे हैं, तो वो लोग इस तरीके का mode का इस्टेमाल करते हैं, जो हमारे umt pro के अंदर दिया होता है, लेकिन जो नई security तोडने का method आया है, यह new method मात्र unlock tool के अंदर ही पाया जाता है, अभी अपने umt pro के अंदर add नहीं हुआ है, तो जब umt pro के अंदर add नहीं हुआ है, तो अगर बहुत ऐसे mobile phone आते हैं कि वो old method को लेता है, अब हमारे पास मालिया जैसे Samsung का mobile phone आगया, Samsung A10 हो गया, A20 हो गया, M30 हो गया, ऐसे mobile phone आते हैं तो हम लोग उसको lock खोल लेते थे, लेकिन अब और नए mobile phone आगया, जैसे A11 हो गया, A12 हो गया, यह और भी नए A series के mobile phone आगया, तो उस नए mobile phone की security को आकर करें, देखा जाए, तो जो आपका जो 13 वर्जन, 14 वर्जन आया हुआ है, अगर उस वर्जन की security को तोड़ने के लिए, वो हम लोग इसके मात्या में से security को नहीं तोड़ पारते थे, FRP को break नहीं कर सकते थे, तो हम लोग जब old method से नहीं कर सकते थे, तो हम लोग new method से क करते हैं, तो आपके mobile phone को लोग खुल जाते हैं, तो आप दोनो method को try कर सकते हैं, यह वाला भी try कर सकते हैं, और यह वाला भी try कर सकते हैं, तो आप phone को connect कराएंगे, phone को connect कराने के बाद, ऐसे new method पे click करेंगे, जैसे new method पे click करेंगे, तो बोले का scanning device fail, मतलब आपका mobile phone connect, नही के बाद यहाँ पर software का information आ जाती और software का information की बाद यहाँ पर लिख जाता है FRP log done मनलब आपका FRP log क्या हो गया है तूट गया है फिर आपका mobile phone चालू होता है उसमें allow का एक option आता है आप उसको allow कर देते हैं और आपका mobile phone चालू हो जाता न हो जाता है और आपके mobile phone का FRP lock गयब हो जाता है और Samsung जो ऐसे mobile phone आते हैं उसका FRP lock खुलने का market में 200, 200, 300, 500 रुपरे तक लिया जाता है जबकि लोग करते हैं रहे वो online खुलेगा ये है वो है बहुत सारी चीज़ें आपको समझाते हैं लेकिन आप इसके मात्यम से आप आसानी से FRP lock को break कर सकते हैं और एक सब्सक्राइब खास बात क्या है जब यहाँ पर option आजाएगा और यहाँ पर आपका जो भी mobile phone है वो mobile phone के connectivity सो करेगा जैसे Samsung com 7 ऐसा connectivity आजाएगी तो इससे पता चल जाएगा कि आपका mobile phone क्या हो गया है connect हो गया है आपका mobile phone connect हो जाएगा और आप उस mobile phone का lock खोल सकते हैं असानी के मात असानी से उसके बाद इसके अंदर और भी बहुत सारे feature दिया हुआ जैसे MTP installer है FRP bypass का feature दिया हुआ बाइपास कर सकते हैं तो इसके अंदर हमारे पाद ज़्यादा तर मुश्ली Samsung के जितने भी सारे mobile phone आते हैं सारे mobile phone में हम लोग FRP bypass करने का ही काम करते हैं तो इसके अंदर ये और भी सारे features हैं जो आप इनका use कर सकते हैं तो आज दोस्तों मैंने आपको बताया है कि Samsung के mobile phone को FRP कैसे अटाया जाता है और मैंने Samsung के mobile phone को FRP अटाने के तरीका आपको समझाया हुआ है कि किस तरीके से Samsung के mobile phone को FRP को हटाएंगे तो आज दोस्तों मैंने आपको unlock tool के बारे में समझाया हुआ है कि unlock tool में Samsung के mobile phone को कैसे repair करेंगे यह Samsung एक brand है उस brand के अंदर जो mobile phone हाते है उसके अंदर lock लग जाता है तो उसको कैसे तोड़ेंगे और उसके अंदर FRP लग जाता है तो FRP को कैसे bypass करेंगे अगर Samsung मगर देखा जा तो Samsung के अंदर FRP bypass करना है बहुत बड़ी जेटिल समस्या है कि इसे mobile phone आते हैं जिक का हम लोग FRP bypass कर लेते हैं लेकिन अगर हमारे पार टूस डोंगल होता है तो आसानी से हम चुटकियों में कोई भी mobile phone होता है उस mobile phone करना है FRP lock को break कर सकते हैं इसके अंदर एक और feature हमारा खूल गया था जैसे आप देखेंगे मैं आपको बताने जब आप device manager पर click करते हैं तो यह device manager आपका directly open हो जाता है जो आप my computer में जाकर right click करके property में open करते थे और यह आपका device manager open हो गया है तो यहाँ पर आपको जो भी mobile phone है वो mobile phone के connectivity सो करेगा कि आपका mobile phone connect है कि नहीं connect है यह सारी बाते सारी information यह सारी चीजे जो है इस टूल डोंगल software के अंदर आपको present होंगी और आपको दिखाई देंगी तो आज दोस्तों मैंने unlock tool के बारे में बताया है कि कैसे हम लोग unlock tool का use करेंगे unlock tool के बारे में मैं आपको पूरा जानकारी दिया है वीडियो में आपको कैसा लगा वीडियो में क्या सारी चीजे जो मैंने आपको बत तो दोस्तों मैंने आपको unlock tool के बारे हम जैसे आपको बता है तो वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो आपको समझ में आया कि नहीं आया तो आज दोस्तों मैंने unlock tool के अंदर mostly Samsung mobile phone को मैंने describe कि Samsung mobile phone आते हैं उसको हम लोग कैसे unlocking करेंगे या उसको unlock करने के तरीका क्या है Samsung mobile phone को अगर देखा जागर आफ flash करने की बात करते हैं तो उसको audience से भी flash कर सकते हैं लेकिन Samsung mobile phone करना main जो परिशान करने वाली जो बात आती है वो जितने भी सारे time जहां में होते हैं उसको देख देखके के परिशान होता है से चक्रा जाता है लेकिन अगर आपके पास यह software है तो इस software के मार्दयम से आप बहुत आसान ही से FRP को बाइपास कर सकते हैं तो आज की वीडियो में मैंने आपका unlock tool के बारे में Samsung के बारे में आपको समझाया हुआ है वीडियो में आपको कैसा लगा कमेंट जरूर करें वीडियो को share भी करें चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको इतना में इनस सी वीडियो देते ह और आप देखेंगे कि वीडियो के माध्यम से आपको दिखाना चाहता है कि कैसे हमारे पार student class कर रहे हैं किस तरीके से mobile phone में training लेते हैं क्या क्या सारी चीजे उनको सिखा जाता है हमारे पार जितने भी सारे mobile phone आते हैं सारे mobile phone की जो repairing होती है वो दो तरीके से होती है hardware होती ह दूसरी क्या होती है software होती है hardware software दोनों माध्यम से हम training देते हैं आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक हमारे पास और वी ऐसे student रहे थे जो तीन-चार student जो कहीं training लेते थे training लेने के बाद उनको डेड़ दो महीने हो गया कहीं सीखते सीखते लेकिन उसके बावजूत भ पर लोग खुलने का लगता है पैसा और हम नहीं खोल पा रहे थे तो हमने का अचलियो कोई दिक करने बाद में क्लास में जब आया पैसे लिए तो एक तो दोस्त उनका दोस्ती था कि उसको मेरे पास मात शीखते सीखते 15 दिन हो गया था उसको डेड़ महीने ओ गया ता कही है नहीं कर पाता तो बोला कि यहीं बात है कि हम सर के पास सीख रहे हैं तो हमको पूरा complete training मिला है हमको पूरा जानकारी मिला है तो अच्छी बात है तो फिर उसने भी अपना अज अपना admission करा गया जोईनिंग करा गया कि सर मैं भी कल से आउंगा और सीख कर कर करूँ गया हम आप लोग आकर एक बार अच्छे सीख नहीं पाएंगे तो काम कैसे करेंगे लेकिन मैं आप से बात के लिए कहना चाहूंगा कि जो भी स्टुएंट मेरे पास सीखने के लिए आते हैं तो इस बात की 100% के साथ मिस्योटी है कि आप पहली बात तो ट्रेनिंग पूरा सीखने वाले हैं उसीख करके ही जाएंगे मेरे पास आज की दिन now a निकल की दिन बाबात करता हूं आज से तुमका बैस स्टाट हुआ है कल से मेरे पास एक ओडिसा के भोने सवर्क रहने वाले हैं उन्होंने हमारे पास मोबाइल फोन पेरिंग का कोस को जोइन किया है और एक लोग इटावा के रहने वाले हैं उन्होंने मोबाइल फोन रिपेरिंग को जोइन किया है एक बात मैं और कहना चाहिए तो वीडियो के माध्यम से कि मेरे पास जो अभी जो लोग जो स्टुडेंट है जो मोबाइल फोन रिपेरिंग को सीकर डिव हैं अबने मोबाइल फोन रिपेरिंग के दुकान को लिय चो से कहा को site तो उनके पास एक mobile phone आया था, उस mobile phone के अंदर, MI का 8A mobile phone था, उस mobile phone के अंदर पासवर्ड लगा था, अब वो password लगा था, वो जो mobile phone आया था, वो उनके बगल में दुकान थी, एक दुकान थी बगल में, बहुत चार-पांच दुकान छोड़ करके, एक उनकी दुकान थी, तो उनके पास आया था, mobile phone में लोग खुल वाने के लिए, कहता है, भाई, मेरे mobile phone को लोग खुल लोगे, कहता है, हाँ, क्योंको उन्होंने अपने दुकान में बैनों लगा रखाएगी, आपर hardware है, software है, IC level तक का पूरा complete repairing होता है, तो उनके पास आया, कहता है, बहुत लोग ख है, खुलो, उसने इसलिए बोला कि यार, यह नया आदमी आया है, कहां से महीने, दो महीने कैसा, कौन तर काम सीख कर के आ गया, कि तुरन दो मेट में सारा software भी कर रहा है, हार्ट भी कर रहा है, सारा काम कर सकता है, तो उन्होंने राजियो जी ने क्या किया, उस mobile phone के लिए, खोला, उसको कनेट कराया, कनेट कराने कुए लोग खोला, लोग खोलने के बाद, आज उन्होंने अपने हक की बात करने की बात कहते हैं, कि उन्होंने डेर सोर पर उससे लिए, जब कुस बंदे न का कि सोर पहले हो तो उन्होंने बोला, नहीं सर, मैं उससे कहे के मैंने डे कार हो गया बाई कि दो महीने के अंदर सारा काम वो सीखने के बाद काम कर सकता है तो उन्होंने कैसे इसकी परिच्छा लियो आज इस बंदा परिच्छा में पास भी हुआ मोबाइल फोन को लॉग खोल करके भी दिया तो उन्होंने मुझे फोन करके भी बोला उन्होंने मुझे लगता है कि मैं अपनी जिन्दिगी में फिर एक बार अच्छी तरीके दरपहल उगा और मुझे हुषी मिली देखें ये उन्होंने मुझे मैसेज किया अगर आप देखेंगे तो मैं आपको मैसेज दिखाता हूं है यह आज का ही मैसेज है कि के नेемся llegó कि सार मेरे mobile phone का लॉग खोल दिया तो ये वड़ी हुसी की बात होती है जब हमारे स्टूडेंट्स होते हैं जो सीख्र कर जाते हैं पहले बात होगा हमने अपन सीखने के लिए दूसीर बात की है हम आपको जब तक ढांग अपने था मोबाइल आपको um करते हैं दूसरी बात कॉछर hy हैं जो ज्हरखंडłości रहने वाले हैं वह भी at मुबाइल फोन की रिपेरिंग दुकान चला रहे हैं और सीकर गए आज उनों के पास भी मुबाइल फोन आया था तो कह रहते के सजे 6-7 दिन हो गया तो हमारे दुकान में काम भी नहीं नहीं आ रहा तो मुझे बड़ा टेंसन हो रहा था कि मैं काम करूंगा कि नहीं करूंग है पूरा कंपलीट काम जानते हैं तो जब हमारे पास काना काम आना इस्टार्ट होता है तो लोग हमको देख करके समझ जाते हैं कि भाई यह हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हो हमारे मुबाइल फोन को ठीक करें दिया है इस बात का है और रेजम उनने पैसा लिया हुआ है तो यह बात मैं सर आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि इस तरीके से लोग हमारे पर ठ्रेनिंग लेकर कर जाते हैं और आज अपना भेतरीन काम कर रहे हैं और यह बात उन लोगों के लिए भी लागू होती है कि जो सर आज इतना पांक साल शे साल मोबाइल कुन यह मत सोच कि तेरे काबिल नहीं हैं तड़प रहे हैं वो लोग जिन्हें हासिल नहीं हैं ग horr tout channel कि आ के दसक्ama रेगा लेकिन दस में सब्ट हेगा तो एक कई पैसा मिले का पैसा मेलेगा वह वापस चले जाएंगे तो इसलिए दोस्तों ऊपने आप को एक करेनिंग के लिए प्रिफए करिए और एक मोबाइल जैनके कंप्लेट लिजे और पूरा अच्छी तरीके से काम करें तो वीडियो में बने रहे हैं यह मुबाइल पुर्वक अपना बिजन कर सकते हैं वीडियो में बने रहे पारने के लिए थैंक्यों दोस्तों चैनल को सेयर सब्सक्राइब करें और अगर ट्रेनिंग लेना चाहिए तो हमारे इस नंबर को संपर करें और सारी चीज को जानकारी के बारे में समझें ओके दोस्तों